दोस्तों नमस्कार, मेरा नाम संजय मग्गू है और मौजूद है Desh Rojana के डिजिटल मीडिया मंच पर। आपके साथ लगातार मैं बात कर रहा हूं haryana के विभिन्न विधानसभाओं को लेकर, क्योंकि विधानसभा का चुनाव नजदीक है। अगले 90 दिन के अंदर haryana की 90 विधानसभा चुनावों के लिए चुनाव कार्यक्रम घोषित हो जाएगा और चुनाव की घोषणा हो जाएगी। haryana की 90 सदस्यीय विधानसभा, जहां पर 2014 से लगातार भारतीय जनता पार्टी की सरकार चली आ रही है, 2004 से और 2014 तक, यानी कि 10 साल पहले कांग्रेस की सरकार रही और अब 10 साल भारतीय जनता पार्टी को होने जा रहे हैं। अब अगला जब चुनाव आ रहा है 2024 का, जिसके लिए कि भारतीय जनता पार्टी और कांग्रेस के बीच जो सीधा मुकाबला माना जा रहा था, उसके बीच में एक एंट्री हो चुकी है इंडियन नेशनल लोकदल और बीएसपी के गठबंधन की। तो इनेलो और बसपा का गठबंधन तो हो चुका है, अभी इंतजार ये भी है कि क्या इस गठबंधन के अंदर कोई और पार्टी भी आएगी या फिर haryana के अंदर कोई और नया गठबंधन भी आकार ले सकता है, क्योंकि अभी haryana में एक तरफ कांग्रेस और भारतीय जनता पार्टी के इतर जहां एक गठबंधन हुआ है बहुजन समाज पार्टी और इनेलो का, तो फिर अभी क्षेत्रीय दल के रूप में haryana में जननायक जनता पार्टी है, जननायक जनता पार्टी के बाद आम आदमी पार्टी है और इनके साथ में फिर आजाद समाज पार्टी, चंद्रशेखर आजाद की पार्टी, क्योंकि जब से चंद्रशेखर आजाद निर्दलीय सांसद बन गए नगीना से, तब से तो आजाद समाज पार्टी का जो अपना वजूद है वो धीरे धीरे बढ़ने लगा है और लोगों का रुझान भी उनकी तरफ होने लगा है। इसके अलावा आप देखें तो पिछले राजस्थान से विधानसभा चुनाव में भी आजाद समाज पार्टी ने हिस्सा लिया था। खैर, मैं आपसे इस वीडियो में चर्चा में हूं जो मैंने आपको बताया कि अलग अलग विधानसभा क्षेत्रों की हम बात करते हैं, ये गठबंधन क्या होंगे, प्रदेश स्तर की राजनीति क्या होगी, इसका इंपैक्ट भी हर विधानसभा में पड़ता है। तो इस वीडियो में मैं आपसे बात करने चला हूं haryana की एक ऐसी विधानसभा सीट जो 2009 के चुनाव में अस्तित्व में आई, जिसमें अभी तक तीन चुनाव हुए, यानी कि 2007 का जो परिसीमन हुआ था उसमें यह विधानसभा सीट बनी थी। और इन तीनों चुनावों के अंदर यहां से एक भी बार भारतीय जनता पार्टी चुनाव नहीं जीत पाई। यहां से दो बार तो पिता पुत्र विधायक रहे और एक बार यहां पर इंडियन नेशनल लोकदल के विधायक बने। पिता पुत्र जो विधायक बने उनमें से पिता निर्दलीय बने, इंडिपेंडेंट, तो बेटा कांग्रेस पार्टी से विधायक है। मैं आपसे बात कर रहा हूं फरीदाबाद 86 एनआईटी को लेकर, और इस वीडियो में आपसे चर्चा करूंगा कि भारतीय जनता पार्टी का कैंडिडेट अब की बार कौन हो सकता है और क्या अब की बार भारतीय जनता पार्टी को इस विधानसभा सीट पर कैसा प्रदर्शन रह सकता है।
जिक्र इसलिए कि इस सीट पर यानी कि फरीदाबाद NIT 86 की सीट पर लोकसभा चुनाव के दौरान भारतीय जनता पार्टी के जो कैंडिडेट थे कृष्णपाल गुर्जर, उन्होंने अच्छी बढ़त ली, जबकि इस एनआईटी विधानसभा सीट को लेकर के NIT 86 को लेकर कहा जाता था कि यहां पर कांग्रेस बीजेपी को पछाड़ देगी, लेकिन जिस प्रकार से कॉन्फिडेंस हुआ करता था यहां पर कृष्णपाल गुर्जर का खुद, कृष्णपाल गुर्जर के साथ उनके बेटे देवेंद्र का, देवेंद्र चौधरी, और इनके साथ यहां पर 2014 में चुनाव लड़े Yashvir Dagar का और उसके साथ में ही नगेंद्र भड़ाना का भी। अब 2024 के विधानसभा चुनाव में, क्योंकि लोकसभा चुनाव में तो प्रदर्शन बेहतरीन हो गया भारतीय जनता पार्टी का, तो विधानसभा चुनाव में भी क्या उसकी पुनरावृत्ति होगी? क्या भारतीय जनता पार्टी को फायदा हो सकता है? बीजेपी का कैंडिडेट कौन हो सकता है? इन सबको लेकर आपसे मैं चर्चा में हूं। मैंने आपको बताया कि इस विधानसभा सीट पर दो बार पिता पुत्र विधायक बने, तो 2009 में यहां पे पंडित शिवचरण शर्मा विधायक बने थे, इंडिपेंडेंट चुनाव लड़के, और उन्होंने समर्थन दिया था भूपेंद्र सिंह हुड्डा की सरकार को और सरकार के अंदर वजीर बने थे। 2009 में हुड्डा साहब को पूर्ण बहुमत नहीं मिला था, तो उस समय निर्दलियों के सहारे वो सरकार चली थी। 2014 के चुनाव में यहां पर इंडियन नेशनल लोकदल के नगेंद्र भड़ाना चुनाव जीत गए थे और नगेंद्र भड़ाना बाद में इंडियन नेशनल लोकदल के विधायक बनने के बाद पार्टी छोड़कर चले गए थे भारतीय जनता पार्टी में, और 2019 के चुनाव में नगेंद्र भड़ाना को भारतीय जनता पार्टी ने टिकट दिया, लेकिन वो नीरज शर्मा से चुनाव हार गए। नीरज शर्मा कांग्रेस के कैंडिडेट थे। आगे बढ़ने से पहले आपको बताऊं कि यहां पर जो तीन चुनाव हुए, उन तीन चुनाव में भारतीय जनता पार्टी का प्रदर्शन कैसा रहा और भारतीय जनता पार्टी को क्या मिला, कैंडिडेट कौन हुए। मैंने आपको 2009 का चुनाव बताया। 2009 का जो विधानसभा चुनाव, जो यहां का पहला विधानसभा चुनाव हुआ, उस चुनाव के अंदर पंडित शिवचरण शर्मा जो यहां पे पहले डिप्टी मेयर थे, वो चुनाव जीते। नगर निगम की राजनीति करते रहे। वो खुद, उनकी धर्मपत्नी, उनका पुत्र, ये सब पार्षद रह चुके हैं नगर निगम के अंदर। पंडित शिवचरण शर्मा का देहावसान होने के बाद में उनके बेटे नीरज शर्मा आ गए। खैर, पहले आपको 2009 पे ले चलता हूं। तो 2009 के विधानसभा चुनाव में शिवचरण शर्मा यहां से चुनाव लड़े। शिवचरण शर्मा के सामने यहां पर कांग्रेस के जो कैंडिडेट थे वो एसी चौधरी थे, एकाग्र चंद्र चौधरी, विधायक रह चुके थे, haryana सरकार में मंत्री रह चुके थे। और उनके सामने और चुनाव लड़ने वालों में जो कैंडिडेट थे, भारतीय जनता पार्टी के कैंडिडेट यहां पर महेंद्र भड़ाना थे और कांग्रेस के कैंडिडेट यहां पर एकाग्र चंद्र चौधरी थे और निर्दलीय के रूप में यहां पर नगेंद्र भड़ाना भी कैंडिडेट थे, जो 2014 में विधायक बने। तो उस चुनाव के अंदर भारतीय जनता पार्टी की स्थिति बहुत खराब हुई थी महेंद्र भड़ाना की।
उस चुनाव के अंदर यानी कि 2009 में शिवचरण शर्मा चुनाव जीते, एसी चौधरी चुनाव हारे। भारतीय जनता पार्टी यहां पर पांचवें नंबर पर पहुंच गई, बहुजन समाज पार्टी से भी पीछे, और उनसे आगे रहे नगेंद्र भड़ाना 15,000 से ज़्यादा वोट लेकर के। वो निर्दलीय कैंडिडेट थे। नगेंद्र भड़ाना के परिवार में दो दो तीन तीन पार्षद हमेशा रहे हैं नगर निगम के। तो इसलिए मैंने आपको बताया कि जो ये राजनीति है फरीदाबाद 86 की, यहाँ पर शिवचरण शर्मा उनका भी नगर निगम में दबदबा रहा और नगेंद्र भड़ाना का भी नगर निगम में दबदबा रहा। 2009 का चुनाव हो गया। 2009 के चुनाव के बाद में जब यहाँ पर स्थिति बदली और 2014 का विधानसभा चुनाव आया, तो 2014 के विधानसभा चुनाव में इंडियन नेशनल लोकदल की लोकप्रियता भी ठीक चरम पर थी, क्योंकि 2000 से लेकर 2005 तक इनेलो की सरकार रही थी। उसके बाद 10 साल हो गए थे, इनेलो की तरफ भी लोगों का झुकाव रुझान हुआ और यहाँ से यानी कि फरीदाबाद NIT 86 से इंडियन नेशनल लोकदल में चले गए थे नगेंद्र भड़ाना, और नगेंद्र भड़ाना चुनाव जीत गए, विधायक बन गए। और उस चुनाव में नगेंद्र भड़ाना ने जो चुनाव हराया वो हराया पंडित शिवचरण शर्मा को, जो 2014 में जीत गए थे, 2009 में जीत गए थे, क्षमा करें, यानी कि 9 में शिवचरण शर्मा जीते और 14 में शिवचरण शर्मा नगेंद्र भड़ाना से हार गए। और 2014 के चुनाव में यहाँ पर जो भारतीय जनता पार्टी के कैंडिडेट थे वो थे Yashvir Dagar. Yashvir Dagar तीसरे स्थान पर रहे, लेकिन दूसरे और तीसरे स्थान का जो मार्जिन था वो बहुत कम था। यहां पर इस चुनाव में कांग्रेस की स्थिति बहुत खराब हुई। कांग्रेस के जो कैंडिडेट थे वो कांग्रेस के कैंडिडेट हुए गुलशन बग्गा, कांग्रेस के जिलाध्यक्ष हुआ करते थे, और गुलशन बग्गा की स्थिति बहुत खराब हुई, जमानत जब्त हो गई, बहुत पीछे रह गए। उसके बाद चुनाव आया 2019 का, तो नगेंद्र भड़ाना जो छोड़ करके आ गए थे इंडियन नेशनल लोकदल, बीजेपी में शामिल हो गए थे, राज्यसभा चुनाव में बीजेपी का साथ दिया था, तो नगेंद्र भड़ाना को पारितोषिक स्वरूप यानी कि जो पुरस्कार स्वरूप में फरीदाबाद NIT 86 का विधानसभा का टिकट मिला। लेकिन नगेंद्र भड़ाना ये चुनाव हार गए नीरज शर्मा से। नीरज शर्मा ने अपने पिता की हार का बदला ले लिया और नगेंद्र भड़ाना चुनाव हार गए, नीरज शर्मा चुनाव जीत गए। पहला चुनाव था जब यहाँ पर कांग्रेस जीती, यानी कि जो 2009 में दूसरे नंबर पर रही, 2014 में जो पांचवें नंबर पर रही और 2019 में वो कांग्रेस चुनाव जीत गई, नाम नीरज शर्मा का हुआ। और इसी प्रकार जो भारतीय जनता पार्टी जो 2009 के चुनाव में पांचवें स्थान पर रही, 2014 के चुनाव में वो तीसरे स्थान पर आई और 2019 के चुनाव में वो दूसरे स्थान पर आई। सबसे बड़ी बात दोस्तों ये है कि चुनाव चाहे शिवचरण शर्मा जीते, चाहे नगेंद्र भड़ाना जीते, चाहे नीरज शर्मा जीते, सभी का जो मार्जिन ऑफ गैप रहा वो बहुत ज़्यादा नहीं रहा, लगभग दो तीन साढ़े तीन हजार वोट के अंदर में चुनाव की हार जीत इनकी हुई।
अब आपके साथ आ जाते हैं 2024 पर कि 2024 में क्या हो सकता है, 2024 के चुनाव में किसको टिकट मिल सकता है। और मैं आपसे बात कर रहा हूं इस वीडियो के अंदर भारतीय जनता पार्टी की। नाम तो कई हैं, नाम कई चलते हैं। धर्मवीर भड़ाना भी पिछले दिनों आम आदमी पार्टी छोड़ करके और आ गए थे भारतीय जनता पार्टी में। धर्मवीर भड़ाना पहले चुनाव भी लड़ चुके हैं, आज़ाद भी लड़ चुके हैं, बीएसपी के साथ भी रहे। धर्मवीर भड़ाना की जो कर्मस्थली वो एनआईटी और बड़खल दोनों रही, और धर्मवीर भड़ाना भी शायद एनआईटी से चुनाव लड़ना चाहते हों, क्योंकि बड़खल तो पहले से वहाँ पर सीमा त्रिखा बैठी हैं और मुझे लगता नहीं कि सीमा त्रिखा की टिकट को भारतीय जनता पार्टी में कोई खतरा है। जब आपसे बात करूंगा बड़खल की तो वहाँ की बात करेंगे, लेकिन फिलहाल फरीदाबाद NIT की बात कर रहे हैं। और भी छोटे बड़े काफ़ी नाम हैं भारतीय जनता पार्टी की तरफ से भी जिनका नाम चलता है कि वो भी चुनाव की तैयारी कर सकते हैं। कई अप्रत्याशित नाम भी हैं, वो भी तैयारी करते हैं। आगे बढ़ने से पहले आपको मैं फरीदाबाद का NIT 86 का जो वोटिंग का जो मतदाता है और जो कास्ट वाइज है वो ज़रूर बताता चलूँ। अगर मोटा मोटी लें तो फरीदाबाद NIT की सीट पर पूर्वांचल का मतदाता बड़ी संख्या में है। फरीदाबाद NIT की सीट पर उत्तराखंड का मतदाता भी बड़ी संख्या में है, यानी कि यहाँ पर जो अन्य प्रदेशों के जो लोग यहाँ पर आकर बसे रहे और जिन्होंने फरीदाबाद को अपनी कर्मस्थली बनाया, उनका वोट शेयर एक बड़ा वोट शेयर है। फरीदाबाद NIT की विधानसभा सीट पर मेव मुस्लिम मतदाता भी बड़ी संख्या में है। इस विधानसभा सीट पर जाट मतदाताओं की संख्या भी ठीक ठाक है, अच्छी संख्या है। इस विधानसभा सीट पर दलित मतदाताओं की संख्या भी ठीक ठाक है। फिर उसके बाद यहाँ पर कुछ सिख, कुछ पंजाबी, कुछ बैकवर्ड, ये तमाम मिला करके, कुछ राजपूत, ये सब मिला करके इस विधानसभा में आते हैं और लगभग 2,70,000 के आसपास यहाँ पर अब वोट होंगी। लोकसभा चुनाव का मैंने आपको बता ही दिया कि लोकसभा चुनाव में जो परिणाम अब की बार रहा, कृष्णपाल गुर्जर ने यहाँ से जो अच्छी जीत हासिल की, अच्छे मार्जिन से महेंद्र प्रताप को हराया, उसके बाद से यहाँ पे बीजेपी के कार्यकर्ताओं में जोश है। और मैंने आपको बताया, जो भी बता रहा था कि बीजेपी के जो कैंडिडेट्स की बात आपसे कर रहा था मैं, तो अगर मुख्य नामों पर चर्चा आपसे कर लें, हालांकि नाम बहुत सारे हैं और अप्रत्याशित का कुछ पता नहीं होता कि कौन कब कहां से आ जाए, लेकिन जो मुख्य नाम यहां पर अब भी चर्चा में है वो दो नाम है। 2014 के कैंडिडेट Yashvir Dagar और 2019 के कैंडिडेट नगेंद्र भड़ाना। नगेंद्र भड़ाना रविवार यानी कि कल अपने एक चुनाव कार्यालय का उद्घाटन करने जा रहे हैं। भारतीय जनता पार्टी के चुनाव कार्यालय का अब उन्होंने फूल लगाना शुरू कर दिया है। दिलचस्प बात है ये भी बहुत।
नगेंद्र भड़ाना 2019 में जब विधानसभा का चुनाव हार गए तो उसके बाद धीरे धीरे उनकी भारतीय जनता पार्टी से दूरी बढ़ती चली गई। मैंने फरीदाबाद एनआईटी के कई एरियाज में वॉल पेंटिंग देखी कि जहां पर नगेंद्र भड़ाना का नाम लिखा है, नगेंद्र भड़ाना कैंडिडेट फरीदाबाद 86 लिखा है, लेकिन वहां पर फूल कहीं नहीं है, भारतीय जनता पार्टी का नाम कहीं नहीं है। नगेंद्र भड़ाना की नाराज़गी किससे थी कह नहीं सकते। कृष्णपाल गुर्जर से थी, भारतीय जनता पार्टी से थी, मनोहर लाल जी से थी, किस वजह से दूर थे कह नहीं सकते। लेकिन उनके जो पोस्टर बैनर्स वगैरह जो मैंने आपको बताया वॉल पेंटिंग थी, वो ये इंगित करती थी कि उनका भारतीय जनता पार्टी में पिछले दिनों मन कम लग रहा था। लोकसभा चुनाव आया और लोकसभा चुनाव के दौरान नगेंद्र भड़ाना के निवास पर पहुंचे थे पूर्व मुख्यमंत्री, आजकल के हर देश के पावर मिनिस्टर मनोहर लाल खट्टर। मनोहर लाल पहुंचे तो उसी दिन सुगबुगाहट शुरू हो गई कि कुछ पक रहा है और उसके बाद में नगेंद्र भड़ाना कृष्णपाल गुर्जर के पक्ष में चुनाव प्रचार में लग गए। हालांकि इसके पीछे भी राजनीतिक लोग कई चुगली करते हैं, कई प्रकार की बातें आती हैं, क्योंकि नगेंद्र भड़ाना चौधरी महेंद्र प्रताप के परिवारजन में कई नज़दीकी रिश्तेदारी में आते हैं और जब कुल और परिवार की बात आती है तो फिर इस प्रकार की चुगलीबाजी हुआ ही करती हैं। और नगेंद्र भड़ाना के लिए भी लोग कहते हैं, जो राजनीतिक घटनाओं में राजनीति के अंदर रुचि रखते हैं, वो कुछ चुगली करते हैं कि 2024 का जो कृष्णपाल गुर्जर का लोकसभा चुनाव था, खैर हम इस पर ज़्यादा चर्चा में नहीं जाएंगे। ये ज़रूर है कि पिछले कुछ समय तक खामोश खामोश से रहने के बाद में, चुप्पी साधने के बाद में, बीजेपी से दूर दूर कटे कटे दिखाई देने के बाद में नगेंद्र भड़ाना विधान लोकसभा जो चुनाव हुआ मई 2024 में भारतीय जनता पार्टी में फिर से सक्रिय हो गए और अब कल वो अपने चुनाव कार्यालय का उद्घाटन कर रहे हैं, जिस पर उनका जो पोस्टर है मैं आपको दिखा दूं, इसमें आप देख लें, इसमें कृष्णपाल गुर्जर का फोटो भी है, मनोहर लाल जी का भी है, मुख्यमंत्री का भी, तमाम फोटोज़ भी हैं और नीचे कमल का फूल भी है। खैर, एक तो कैंडिडेट है नगेंद्र भड़ाना और दूसरे कैंडिडेट हैं Yashvir Dagar. Yashvir Dagar 2014 के विधानसभा चुनाव में उनको भारतीय जनता पार्टी ने अपना कैंडिडेट बनाया। Yashvir Dagar भारतीय जनता पार्टी के पुराने कार्यकर्ता माने जाते हैं, राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ से जुड़े हुए नेता हैं। राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ से जुड़े हुए नेता तो नहीं कहते आरएसएस में, आरएसएस में स्वयंसेवक होते हैं, तो आरएसएस के पुराने स्वयंसेवक हैं। इसके साथ साथ उन्होंने जो आरएसएस के जो वो जो प्रोग्राम्स होते हैं, क्लासेस होती हैं, वो भी अटेंड की हुई हैं। तृतीय वर्ष के, जहाँ तक मुझे ध्यान है, एक बार चर्चा मेरी हो रही थी तो बता रहे थे तृतीय वर्ष तक का उन्होंने किया हुआ है। और Yashvir Dagar का भारतीय जनता पार्टी के आला कमान में भी ठीक ठाक असर है।
आरएसएस के जो प्रमुख लोग ऊपर की श्रेणी में आते हैं उनके साथ भी, और भारतीय जनता पार्टी के आला कमान में भी उनका ठीक ठाक कद है। 2019 के चुनाव में जब उनको टिकट नहीं मिला था तो उन्होंने किसी प्रकार की कोई बगावत की नहीं और आराम से लगे रहे। अब यशवीर डागर दावा करते हैं कि 2024 का जो लोकसभा चुनाव हुआ कृष्णपाल गुर्जर का, उस चुनाव में यशवीर कहते हैं कि उन्होंने भरपूर मेहनत की, भरपूर काम किया और उनके भी काम का परिणाम था। खैर, दावा सभी करते हैं, लेकिन जो मैंने आपको बताया कि इस चुनाव में जो गंभीरता दिखाई दे रही है मुझे, वो यशवीर डागर और नगेंद्र भड़ाना। नगेंद्र का मैंने आपको बता दिया कि कल अपने वो चुनाव कार्यालय का उद्घाटन कर रहे हैं, तो यशवीर डागर आजकल डोर टू डोर कर रहे हैं। मैंने आपको बताया, मेरी उनसे टेलीफोनिक बात हो रही थी तो बता रहे थे उसमें कि मैं आजकल चुनाव का 50 दिन का एजेंडा तय है कि एक एक मतदाता से सीधे संपर्क कर लूंगा। अब इन दोनों नेताओं के बीच में, क्योंकि नगेंद्र भड़ाना का जो चुनावी, जो भाजपा पे अगर मैं कहूं कि जो एहसान था या राजनीति में सारी बातें चला भी करती हैं, तो 2014 के विधायक बनने के बाद, इनेलो से विधायक बनने के बाद जो वो भाजपा में आए तो भाजपा से उनको पारितोषिक मिल गया। बाद में वो भाजपा से नाराज भी हो गए। मैंने आपको खुद ही बताया कि उनके मैंने कई वॉल पेंटिंग देखी थी जिन पर कोई फूल नहीं होता था, कोई बीजेपी नेताओं के नाम नहीं होते थे। और वो बिल्कुल लोकसभा चुनाव से ठीक पहले मनोहर लाल जब उनके निवास पर गए तो मन गए और सारी रूपरेखा बन गई। इस समय वो भाजपा से, और दूसरी तरफ यशवीर डागर जो कंटिन्यू भाजपा में जुड़े हुए हैं। और मैंने आपको बताया कि 2019 के चुनाव में जब टिकट नहीं मिला तो भी वो उनकी कोई ऐसी बात कहीं सुनने में देखने में आई नहीं थी। तो इस चुनाव के अंदर ये दोनों नेताओं की, अगर कोई और होंगे तो वो भी आपको बताएंगे हम जरूर, अगर किन्हीं और नेता के बारे में हमको पता चलेगा, क्योंकि अब जब चुनाव चलेगा तो चुनाव में सारी ये चुनावी बातें ही होंगी, आपसे वो भी जिक्र करेंगे। लेकिन इस वीडियो में मैं आपको ये बताना चाह रहा था कि फरीदाबाद NIT 86 में अब की बार भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं में उत्साह है, ये तो पहली बात। और दूसरी बात, जो तीन बार का यानी कि जो हैट्रिक हारने की लग चुकी है बीजेपी की, वो बीजेपी के कार्यकर्ताओं में ये सोच चल रही है कि अब की बार इस चुनाव को किसी प्रकार जीत लें तो ये हार की हैट्रिक से पीछा छूट जाए। दूसरी बात। और तीसरी बात, कृष्णपाल गुर्जर का इस चुनाव में अब की बार खासा रोल रहने वाला है, ये तीसरी बात। और अब आपके पास एक सवाल कि आपको क्या लगता है कि फरीदाबाद NIT 86 से भारतीय जनता पार्टी से कौन से कैंडिडेट ठीक रह सकते हैं? आपको क्या लगता है कि बीजेपी यशवीर डागर पर दाव खेलेगी या नगेंद्र भड़ाना को चुनाव मैदान में लाएगी? या आपको क्या लगता है कि इन दोनों के अलावा कोई और भी सशक्त चेहरा हो सकता है? कमेंट्स बॉक्स में जरूर बताएं। जुड़े रहें हमारे साथ, देखते रहें Desh Rojana.
हमारे साथ जुड़े रहने के लिए देखते रहिए Desh Rojana का यूट्यूब चैनल। सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही Desh Rojana की खबरें सबसे पहले देखने के लिए प्रेस कीजिए बेल आइकन।